आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत। आपके लिए लेके आए हैं बलरामपुर चीनी। क्या है राइट लेवल्स बाय करने के लिए, Latest News क्या है, पूरा विश्लेषण करेंगे इस वीडियो में। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। अगर हम सबसे बात पहले बात करें, इनके एक्सपेंशन प्लान जो है बहुत एग्रेसिव हैं, अलग अलग प्रोडक्ट्स को सेल करने की कोशिश कर रहे हैं, जहां पर ज्यादा मार्जिन मिलता है वहां पर लेंगे। अब देखिए, चीनी का भाव काफी टाइम से स्टेबल है, इवन दो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है पर चीनी के भाव में कोई ज्यादा चेंजेस नहीं आ रहे हैं। पर यहां पर एथेनॉल का बहुत ज्यादा डिमांड बढ़ रही है, जिसकी वजह से इन्होंने अपना नया एक्सपेंशन प्लान शुरू किया है। अब देखिए, लॉकडाउन में केसेस ऊपर जब बढ़ते जा रहे हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कुछ फैक्ट्रीज का आउटपुट थोड़ा कम हो, बट क्योंकि प्राइमरीली इनका काम किसानों से है, जो कि एसेंशियल ट्रेड में माना जाता है, पिछले साल भी किसानों का सारा का सारा प्रोसेसिंग एज it is चला था शुगर केन के रेफरेंस में, तो लॉकडाउन का इंपैक्ट इतना ज्यादा नहीं होगा इस पर्टिकुलर स्टॉक पर। अगर हम आईसीआईसीआई डायरेक्ट की बात करें तो उन्होंने बलरामपुर चीनी को एक बाय रेटिंग दी है, 285 का टारगेट है शॉर्ट टर्म के लिए। और यहां पर अगर देखें, इन्होंने ये एक मिड कैप तरह की company है, 4400 करोड़ के आसपास की इसमें ओवरऑल है। अब क्या रैशनल देते हैं इसके इन्वेस्टमेंट के लिए, आइए चलकर समझाते हैं। उनके अकॉर्डिंगली यहां पर BCML is the biggest and one of the most efficient sugar company, Balrampur Chini जो है। तो अगर आप पूरे शुगर सेक्टर की बात करें, सबसे बड़ी company है यहां पर, और अपनी डिस्टिलरी सेगमेंट को एक्सपेंड कर रहे हैं, जो कि मोर स्टेबल और कैश फ्लो जनरेट होगा वहां से, मार्जिन्स ज्यादा हैं इसलिए कैश फ्लो पॉजिटिव जनरेट होगा वहां पर। तो ये एक अच्छी पहल है। उनके पास में कैसे कैश एसेट्स हैं, बेटर लिवरेज ले सकते हैं अपने ओवरऑल पोर्टफोलियो साइज का, तो इसलिए ये यहां पर उन्होंने इसको रिकमेंड किया है और लॉन्ग टर्म के लिए भी ये अच्छी शेयर माना जाएगा हमारे हिसाब से। अगर यहां पर बात करें यहां पर यील्ड की, तो यहां पर ओवरऑल देखिए डिविडेंड और बायबैक के हिसाब से भी अच्छा company है, उस हिसाब से देखें तो इन्होंने कई डिफरेंट पैरामीटर के एनालिसिस के बाद इसको रिकमेंड किया है। अगर आप हमारे साथ फ्री वेबिनार ज्वाइन करना चाहते हैं, स्टॉक मार्केट में Intraday Trading कैसे की जाए, इन्वेस्टमेंट कैसे की जाए, तो ये सब के लिए आप चाहें तो हमारी वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं। अप्रैल में है, फिर उसके बाद मई में होगा, जिसको चाहे आप ज्वाइन कर सकते हैं। मेल ड्रॉप कीजिए, नौ सौ रुपए की एडमिन फीस है। हमारे बैलेंस कार्ड या हमारा रिपोर्ट कार्ड जिसको कहते हैं, हमारे साथ जुड़े थे एक मेंबर 2.4 लाख के साथ, उनका पोर्टफोलियो साइज 3.4 लाख का हो चुका है एंड काउंटिंग। इसको हम फर्दर अपडेट करेंगे मंथ ऑन मंथ बेसिस पर कैसे इनका पोर्टफोलियो साइज इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि बड़े पोर्टफोलियो के साथ बहुत लोग काम कर सकते हैं, छोटे पोर्टफोलियो के साथ उसको पोर्टफोलियो इंक्रीज करना 40% के रेट से एक काबिल तारीफ काम है। Please consult your financial advisor before investing taking trading. अब यहां पर डिस्टिलरी प्लांट की जो हमने बात की है, देखिए होगा क्या कि यहां पर आपको एथेनॉल बनाने के काम आएगी और साथ ही साथ में अल्कोहल के रूप में भी इसको इफेक्टिवली इंग्रेडिएंट यूज किया जाता है। तो उस हिसाब से ये एक बढ़िया प्रयास है जिनका।
जो इनकी डिस्टिलरी प्लांट है वो करीब करीब 320 किलोलीटर पर डे के हिसाब से इनकी कैपेसिटी रहेगी और जिसके लिए उन्होंने इन्वेस्टमेंट जो है 425 करोड़ का इन्वेस्टमेंट अप्रूव हो चुका है और यहां पर दिसंबर 2022 तक ये कमेंस होने की उम्मीद रहेगी। तो ये रिवाइज्ड कैपेक्स है, कैपेसिटी एक्सपेंशन प्लान है, जिसके चलते हुए ये आगे एक बढ़िया व्यू बनाएंगे अपनी तरफ से और इसकी डिमांड बहुत ज्यादा है, जिसके चलते हुए मार्जिन भी ज्यादा है यहां पर और प्रोडक्ट की बढ़िया कैश फ्लो जनरेट कर सकते हैं। External neutral alcohol also come in within the capacity और यहां पर higher storage of ethanol being build in, तो यहां पर उसको स्टोर भी कर सकते हैं, जब ज्यादा डिमांड रहेगी तब उसको निकालेंगे ताकि प्रेशर उनको बढ़िया मिले, उनको रिजल्ट अच्छा मिले। यहां पर कह रहे हैं कि एक्सपेक्टिंग हायर रिकवरी और यहां पर होप भी कर रहे हैं कि यहां पर output of the juice in Mirzapur is going to give plant given the higher availability of ethanol. अब समझिए, एक बात समझिए, देखिए हम क्योंकि उत्तर प्रदेश के वेस्टर्न बेल्ट से हैं, वैसे हम नॉर्दर्न कैप एनसीआर रीजन में रहते हैं बट ओरिजिनली हम वेस्टर्न बेल्ट के मेंबर हैं और यहाँ पर बहुत ज्यादा शुगर केन की प्रोडक्शन होता है और प्राइमरली अगर फार्मर्स की बात की जाए तो शुगर केन का ही प्रोडक्ट का प्रोडक्शन होता है। यहाँ पर उनकी हर चीज बढ़ रही है, यहाँ पर आगे चैलेंजेस बहुत ज्यादा हैं इस, इस फार्मिंग में, तो ये उनको एक प्रयास है कि किसी तरह से आगे इनका प्रयास पैसा भी बढ़े, क्योंकि जो यहाँ पर अभी शुगर की बात करें वो रिलेटिवली स्टेबल रहता है, कभी 30 होता है, कभी 32 होता है, कभी 35 होता है, पर इसके बाद में अगर आप बात करें कि इनकी जो प्रोडक्ट प्रोडक्शन की कॉस्ट आती है वो ज्यादा रहती है। तो जब तक कंपनीज जो है इनोवेटिव करके दूसरे प्रोडक्ट नहीं बनाएंगे जिनकी डिमांड ज्यादा है, जिनका मार्जिन ज्यादा है, तो किसानों को वो बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये एक बहुत बढ़िया बिजनेस मॉडल चला रहे हैं जिसके चलते हुए आगे रेवेन्यू भी taken care by the government in terms of exporting good rate. और अगर पाकिस्तान के साथ समझौता होता है, वो शुगर का इंपोर्ट को जो उन्होंने बैन किया हुआ है उसको कराते हैं, तो यहाँ पर शुगर के प्राइस बहुत जल्दी बढ़ जाएंगे, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा शुगर की कंजम्पशन है जैसे इंडिया में है, पर वहां पर प्रोडक्शन इतनी ज्यादा नहीं है। तो देखिए उस हिसाब से ओवरऑल शुगर सेक्टर हम बुलिश हैं। यहाँ पर चैनल का फाइव फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना, पांच परसेंट ज्यादा इसमें निवेश मत कीजिए। आउटलुक बहुत बुलिश है हमारा। जरा चलकर टेक्निकल व्यू देखते हैं इसका। तो आज का सेंसेक्स यहाँ पर अड़तालीस हजार आठ सौ चौहत्तर के आसपास चल रहा है। मॉर्निंग से पॉजिटिव मोमेंटम है, शायद कंटिन्यू रहे आगे चलकर। अभी थोड़ा सा डल फेस चल रहा है। अगर हम बलरामपुर चीनी की बात करें, आज खुला ये 262 के आसपास था, फिर लो बनाया 252 और अभी यहां पर फिर से थोड़ा कंसोलिडेशन है 256 के आसपास ये अपना बिजनेस कर रहा है। अगर इसको लॉन्ग टर्म के चार्ट के हिसाब से देखा जाए तो दो तीन दिन से काफी अच्छा मोमेंटम आ रहा है। देखिए 215 के लेवल से बढ़कर 256 तक आ चुका है यहां पर, और जो 190 से लेकर 200 का लेवल है, बहुत बढ़िया डिमांड जोन है। अगर आपको इसके ऊपर लॉन्ग टर्म में विश्वास है तो यहां पर कुछ पैसा अपने पास रिजर्व किए, कुछ पैसा आप अपने करंट लेवल पर खरीद सकते हैं 225 से 250 के बीच में, पर यहां पर आपको एक सौ दो सौ, एक सौ अस्सी से लेकर 200 के लेवल रेंज में भी कुछ कैश रखिएगा। कभी मार्केट में नी जर्क रिएक्शन आता है, कभी स्टॉक की कोई बैड न्यूज आती है तो आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। यही चीज है सारी बुलिंजर बैंड के बेसिस पर भी देख सकते हैं। अभी बैंड थोड़ा एक्सपेंड हो गया है, करंटली मार्केट पर थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं, सारा पैसा मत लगाइए अभी यहाँ पर। अगर आपको बहुत ज्यादा उत्सुकता है तो कुछ पैसा लगा सकते हैं। राइट लेवल हमारे हिसाब से 225 के आसपास और 250 के बीच में आप एक ट्रायंगुलर पैटर्न में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और कुछ कैश जैसा मैंने बताया दो सौ, एक सौ अस्सी से लेकर 200 की रेंज में आप यहां पर अपने पास रखने खरीदने की कोशिश कर सकते हैं। ये अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में एक मल्टी बैगर आपको बन के देगा। अगर आप इसको 3 साल के लिए होल्ड कर रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं कि यहां पर एथेनॉल कैपेसिटी बढ़ती जाएगी आगे आने वाले समय में और शुगर Price भी अच्छा इंप्रूव होगा, आगे इंपोर्ट बैन बंद होगा, तो जिसकी वजह से पाकिस्तान की बात कर रहे हैं इन पर्टिकुलर, और यहां से एक्सपोर्ट बढ़ेगा, तो ये स्टॉक आपको 3 साल के अंदर 700 रुपए से ज्यादा का टारगेट हमारे हिसाब से है। आप बाय कीजिए, होल्ड रखिए, लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा ग्रोथ देगा। अगर हमारे साथ मंथली सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं, दस हजार रुपए की फीस पर ज्वाइन कर सकते हैं। मेल आईडी भवना धीर। 4 वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत।